बात कर लेते हैं एनल्जेसिक याने दर्द नीवारक दवाईयों की यानि जो दवाईयां दर्द को कम करती है या दर्द को खतम करती है उन दवाई को इस वीडियो में बताए गया है अगर बात करें कंपनी की तो यह सेल्जिब, कोबिक्स और सिलेक्ट नाम से मिलती है बात करते हैं डोज की, एडल्ट यानि वैस्क को 200 mg परती दिन ये दवाई देनी होती है, या फिर 100 mg सुबशाम ये दवाई दे सकते हैं बात करें बच्चों की, तो अगर आपका बच्चा 25 kg से कम वजन का है, तो उसे 25-25 mg सुबशाम दवाई देनी है और अगर आपका बच्चा 25 kg से उपर है, तो उसे 50-50 mg सुबशाम दवाई देनी है बात करें बच्चे की, तो 1-3 mg पर केजी के हिसाब से हर 8 गंटे के दवाई देनी होती है नमबर 3, इटोडोलेक, ये लोडाइन, इटियोस और इटोकेर के नाम से मिलती है बात करें डोज की, तो एडल्ट यानी वैस्क में 200-40 mg हर 8 गंटे के दराल पर ये दवाई देनी होती है वही बच्चों में 10-20 mg पर केजी के हिसाब से दिन में 2 बार ये दवाई देनी होती है नमबर 4, आइबू प्रोफैन, आइबू जैसिक और एलफलेम नाम से मिलती है डोज की बात करतें तो एडल्ट में 400 mg से 600 mg हर 8 गंटे में दवाई देनी होती है और वही बात करें बच्चों की तो 5 mg से 10 mg पर केजी के हिसाब से हर 8 गंटे में दवाई देनी होती है नमबर 5, मेफैनिमिक एसिड ये मेफटालिसपास, मिफास्ट और पोल्स्टान के नाम से मिलती है बात करें डोस की तो एडल्ट में 500 mg हर 8 गंटे में आपके दवाई देनी होती है बात करें बच्चों की तो 5 साल तक के बच्चे को 125 mg हर 8 गंटे में और 5 साल से 15 साल के बच्चों को 200 mg हर 8 गंटे में देनी होती है ये ऐसी फैन, एसी कलो और जिरो डोल के नाम से मिलती है जिरो डोल एक परसिद नाम है दवाई का जिससे आसानी से मिल जाती है बात करते हैं डोस की तो एडल्ट में ही 50-100 mg हर 12 गंटे में देनी होती है वहीं बच्चों में इस दवाई को देने से मना किया जाता है हाला कि एस्प्रिन को दो रूप में इस्तिमाल किया सकता है यह दर्द निवारक दवा के रूप में इस्तिमाल की जाती है और खून को पतला करने में भी लाब दायक होती है अगर कोई हार्ट का पेशेंट है, हार्ट से सम्मंदित किसी तरह की उसे समश्या है तो एस्प्रिन की दवाई दे करके उसे हार्ट अटेक आने से बचाय जा सकता है क्योंकि यह दवाई खून को पतला करती है यह एको स्प्रिन, एस्पी वैल, उड्डी स्प्रिन नाम से बजार में मिलती है डोस की बात करते तो एडल्ट में 325 mg से 650 mg हर 6 गंटे में यह दवाई दी जा सकती है वही बात करे बच्चोंगी तो 12 साल से कम बच्चों में यह 10-15 mg पर किलोगराम के हिसाब से हर 6 गंटे में देनी होती है और अगर बच्चा 12 साल से ज़्यादा उमर का है तो 325 mg से 650 mg हर 6 गंटे में दवाई देनी होती है जैसे ये वैसकों में दी जाती है नमबर 8 पाइरोक्सी कैम यह पाइरी कैम, पाइरोक्स और डोलनेक्स नाम से बजार में उपलब्द होती है डोस की बात करते हैं तो एडल्ट में 20 mg परती दिन के हिसाब से यह दवाई दी जाती है या फिर 10-10 mg के हिसाब से सुबशाम यह खुराक दी जाती है बच्चों में इस दवाई को नहीं दिया जाता है बारा साल से उपर के बच्चों को भी 100 mg दिन में दो बार दी जा सकती है बात करते हैं बच्चों में इस की डोस की तो बारा साल से नीचे के बच्चे को यह दवाई नहीं दी जाती है बारा साल से उपर के बच्चों को 50-100 mg दिन में दो बार दवाई दी जा सकती है जैसे बड़ो को दी जाती है यह दस दवाईयां थी जो दर्द को कम करने या खतम करने में इस्तमाल की जाती है अगले वीडियो में नहीं जानकारे के साथ जल्दी मुलाकात होगी तब तक सुस्त रहें मस रहें तंदरूस रहें आपका दिन शुब हो नमस्कार धन्यवाद